Congress नेता के बिगड़े बोल, राहुल की हो गई बोलती बंद। बीजेपी ने Congress के खिलाफ किया हल्ला बोल। 2024 चुनाव में Congress की निकल गई हवा। Congress छोड़ने की नेताओं में लगी होड़। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। एक बार फिर लोकसभा चुनाव से पहले Congress नेताओं ने अपने बेतुके बयान से बीजेपी को बैठे बिठाए मुद्दा दे दिया है। पहले ही पार्टी अपने नेताओं के लगातार हो रहे मोह भंग को लेकर संकट का सामना कर रही है। इस बार छत्तीसगढ़ में Congress नेता और नेता प्रतिपक्ष चरणदास महंत ने पीएम मोदी पर अमर्यादित बयान दे दिया। महंत के बिगड़े बोल के बाद सोशल मीडिया पर नई मुहिम शुरू हो गई है। बीजेपी नेता पहली लाठी मुझे मार के नाम से लगातार वीडियो पोस्ट कर रहे हैं। Congress नेता चरणदास के पीएम नरेंद्र मोदी पर बिगड़े बोल के खिलाफ बीजेपी नेताओं ने सड़क से लेकर सोशल मीडिया पर मोर्चा खोल दिया है। बीजेपी नेता पहली लाठी मुझे मार हैशटैग के साथ सोशल मीडिया पर लगातार पोस्ट कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ बीजेपी प्रभारी नितिन नबीन, प्रदेश अध्यक्ष किरण देव और गृह मंत्री विजय शर्मा के वीडियो तेजी से वायरल हो रहे हैं। दरअसल 2 अप्रैल को छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले में एक सार्वजनिक रैली को संबोधित करते हुए चरणदास महंत की जुबान फिसल गई। उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ अमर्यादित शब्दों का इस्तेमाल किया। उन्होंने लोगों से कहा कि हमें ऐसा रक्षक चाहिए जो डंडा मारकर सिर फोड़ दे और चीन भेज दे। चरणदास ने ये बात पीएम मोदी के संदर्भ में कही थी। महंत राजनांदगांव लोकसभा सीट से अपनी पार्टी के उम्मीदवार और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के लिए रैली पे पहुंचे थे। महंत जब इस तरह का बयान दे रहे थे तो बघेल मंच पर ही मौजूद थे। बीजेपी नेताओं ने इस बयानबाजी के खिलाफ Congress को चुनाव में सबक सिखाने की बात कही है। ये पहली बार नहीं है जब Congress ने बीजेपी को चुनाव से ऐन पहले मुद्दा दिया हो। 2019 के लोकसभा चुनाव में भी इसी तरह के बयान Congress नेताओं की तरफ से दिए गए थे, जिसे बीजेपी ने खूब भुनाया था। और 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान Congress नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने बयान दिया था, पीएम मोदी हर जगह कह रहे हैं कि Congress को 40 से ज्यादा सीट नहीं मिलेगी। अगर ऐसा हो गया तो क्या मोदी दिल्ली के विजय चौक पर फांसी लगा लेंगे? इससे पहले 2017 के गुजरात विधानसभा चुनाव के दौरान उस वक्त Congress नेता मणिशंकर अय्यर ने पीएम मोदी के लिए नीच आदमी शब्द का प्रयोग किया था। उस वक्त पीएम मोदी ने चुनावी मंच से इसे बड़ा मुद्दा बना दिया था। बीते महीने पीएम मोदी ने एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू में कहा था कि विपक्षी दल उन्हें अभी तक 109 बार गालियां दे चुके हैं। पीएम ने कहा था, एक तरफ बीजेपी सरकार देश के भविष्य को लेकर लगातार योजनाएं बना रही है, हम अगली सरकार के पहले 100 दिनों का खाका तैयार करने में व्यस्त हैं और दूसरी तरफ विपक्षी दलों ने मुझे 109 गाली दी है। विपक्षी नेताओं का काम सिर्फ अब यही रह गया है। एक तरफ कांग्रेस के नेता बीजेपी और पीएम मोदी को लेकर विवादित बयान दे रहे हैं तो दूसरी तरफ पार्टी में इस्तीफों की झड़ी लग गई है। दरअसल 24 घंटे के अंदर कांग्रेस के तीन कद्दावर नेताओं ने पार्टी छोड़ दी। बॉक्सर विजेंद्र सिंह, पूर्व सांसद संजय निरुपम और प्रवक्ता गौरव वल्लभ का पार्टी छोड़ना पार्टी के लिए बड़ा सेटबैक है। ऐन चुनाव के मौके पर इन नेताओं का पार्टी से मुंह मोड़ना पार्टी के लिए नेतृत्व की कमजोरियों को उजागर करता है। गौरव वल्लभ और संजय निरुपम दोनों ने पार्टी की अंदरूनी चर्चाएं या कहें कि जो अंदरूनी राज हैं उनकी पोल खोल दी, जिसके चलते उन्हें पार्टी छोड़नी पड़ी। हालांकि दोनों ने कोई नई बात नहीं बताई है। कांग्रेस से जाने वाले कई सालों से वही बात दोहरा रहे हैं, पर कोई एक्शन होता नहीं दिखता। अब तो सोशल मीडिया में लोग भी ये कहने लगे हैं कि इस तरह तो कांग्रेस में केवल गांधी परिवार ही बचेगा। क्यों कांग्रेस छोड़ रहे हैं नेता? क्या पार्टी में गांधी परिवार की ही चलती है? राहुल गांधी के अलावा किसी का भविष्य नहीं है? प्रियंका और वरुण जैसों के लिए भी जगह नहीं। पार्टी में गांधी परिवार के अलावा किसी की नहीं चलती है। अगर आप गांधी परिवार के गुड बुक में जगह बनाने में असफल हैं तो आपकी तरक्की कांग्रेस में मुमकिन नहीं है। उससे भी बड़ी बात यह है कि अगर गांधी परिवार का विश्वास पात्र बनकर आप अध्यक्ष बन भी जाते हैं तो भी आपकी इज्जत कोड़ी के मोल होती है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को धक्का देते वीडियो इसकी एक गवाही है। बुधवार को राहुल गांधी के पर्चा दाखिल से भी जरूरी काम दिल्ली में खड़गे कर रहे थे और पर उस पर कोई इंपॉर्टेंस उन्हें नहीं मिली, क्योंकि गांधी परिवार का कोई भी उस आयोजन में शामिल नहीं था। संजय निरुपम कहते हैं कि गांधी परिवार में पांच पावर सेंटर हैं, जिसमें तीन गांधी फैमिली के ही हैं, सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी, और दो पावर सेंटर गांधी परिवार के बाहर के हैं, जिसमें मल्लिकार्जुन खड़गे और बी श्रीनिवास का नाम उन्होंने लिया। राहुल और प्रियंका की लॉबी के चलते कई अच्छे नेताओं का सत्यानाश हो चुका है, जो जनता ने देखा है। पंजाब में अमरिंदर सिंह, नवजोत सिंह सिद्धू और चरणजीत सिंह चन्नी की कहानी सबको याद है। यही हाल राजस्थान में भी हुआ। अशोक गहलोत और सचिन पायलट के झगड़े का अंत ना होना पार्टी के कई पावर सेंटर का ही नतीजा था। गांधी परिवार से अलग वाले पावर सेंटर तो सिर्फ मुगालते में रहते हैं। जब भ्रम टूटता है तो पार्टी छोड़ने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचता। कांग्रेस पार्टी में राहुल गांधी चाहे कितनी बार भी फेल हो जाएं, नेतृत्व उनके पास ही रहेगा। ऐसा नहीं है कि पार्टी में नेताओं की कमी है। अगर गांधी परिवार के अंदर के लोगों को ही आगे बढ़ाना है तो भी कई लोग हैं। प्रियंका गांधी को आगे बढ़ाने के नाम पर पार्टी को सांप सूंघ जाता है। कहा जाता है कि सबसे खतरनाक होता है सपनों का मर जाना। लगातार राहुल की असफलता को देखते हुए प्रियंका को सामने लाया जा सकता है। कम से कम कुछ दिन के लिए ही एक उम्मीद तो जागती। कार्यकर्ताओं और नेताओं को जब कोई उम्मीद नहीं दिखेगी तो अपने करियर की मौत होते देख दूसरी पार्टी में जाने के लिए लोग मचलेंगे ही। यूपी में अगर रायबरेली और अमेठी से प्रियंका गांधी और वरुण गांधी को टिकट दिया गया होता तो कम से कम दो सीट तो कांग्रेस को मिल ही जाती। यही नहीं, आसपास की कुछ और सीटों पर भी पार्टी के फेवर का माहौल बनता। वरुण गांधी तो बीजेपी में रहते हुए भी पीएम मोदी को टारगेट करते रहे, इसी उम्मीद में कि कांग्रेस उन्हें जरूर जगह देगी, पर ऐसा संभव नहीं हुआ।
इन नेताओं को जीतते देखकर कार्यकर्ताओं में पार्टी को लेकर एक उम्मीद जगती है। पार्टी कार्यकर्ताओं के सपनों का मर जाना सबसे खतरनाक है। राहुल गांधी पर शुरू से ये आरोप लगते रहे हैं कि जब पार्टी को उनकी जरूरत होती है तो वो गायब हो जाते हैं। जब पार्टी किसी विशेष अभियान की तैयारी कर रही होती है तो राहुल गांधी विदेश यात्रा पर होते हैं। राहुल ने पिछले दिनों उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान खूब मेहनत की। जाहिर है उनकी मेहनत का नतीजा भी देखने को मिला, पर यह मेहनत कंटिन्यूटी में नहीं रहती है, जबकि उनका मुकाबला बीजेपी के 24/7 राजनीति करने वालों से है। कार्यकर्ता और पार्टी के छोटे नेता अपने लीडर से ही प्रेरित होते हैं, पर यहाँ कहानी कुछ अलग ही चलती है। प्रियंका गांधी एक हफ्ते दिखाई देंगी, फिर अचानक से गायब हो जाएंगे। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समापन के बाद राहुल गांधी लगातार कई दिन तक नजर नहीं आए। उन्होंने Twitter हैंडल पर भी कोई राजनीतिक ट्वीट नहीं किया। इस दौरान केवल सिर्फ बधाई और शुभकामनाएं और श्रद्धांजलि जैसा जो ट्वीट थे वो दिखते रहे। जबकि चुनाव सर पर है, उत्तर प्रदेश में रायबरेली और अमेठी से कौन चुनाव लड़ेगा, अभी तक फैसला क्यों नहीं हो सका है? ये सीधा-सीधा लापरवाही का मामला है। फैसलों को टालते रहो, ये पार्टी की पॉलिसी बन चुकी है। पार्टी नेताओं की शिकायत सुनना, उन शिकायतों की जांच करना तभी संभव हो सकता है जब आप लगातार पार्टी कार्यकर्ताओं से मिलते रहते हैं। अमेठी के एक कांग्रेसी नेता ने एक बार बताया था कि उन्हें प्रियंका से फोन पर बात करने के लिए वक्त लेने में कई महीने लग जाते हैं। ऐसे हालात में कार्यकर्ता हो या नेता, उसका बिदकना स्वाभाविक होता है। पार्टी विचारधारा के नाम पर बुरी तरह कंफ्यूज है और यहाँ पर जो पार्टी छोड़ने वाले नेता हैं, चाहे वो फिर गौरव वल्लभ हो, यहाँ पर और जाति आधारित जनगणना की भी बात करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ संपूर्ण हिंदू समाज के विरोधी नजर आते हैं। ये कार्यशैली जनता के बीच पार्टी को एक खास धर्म विशेष की ही हिमायती होने का भ्रामक संदेश देती है। ये कांग्रेस के मूलभूत सिद्धांतों के खिलाफ है। इसी तरह आर्थिक मामलों पर मौजूदा वक्त में कांग्रेस का स्टैंड हमेशा देश के वेल्थ क्रिएटर्स को नीचा दिखाने का होता है, उन्हें गाली देने का होता है। आज अगर उन आर्थिक उदारीकरण और निजीकरण और यहाँ पर बात की जाए एलपीजी नीतियों के खिलाफ, तो जिसको देश में लागू करने का पूरा श्रेय दुनिया हमें देती है, लेकिन देश में होने वाले हर विनिवेश पर पार्टी का नजरिया हमेशा नकारात्मक रहा है। क्या हमारे देश में बिजनेस करके पैसा कमाना गलत है? ये सवाल जो है वो लगातार उठाए जाते हैं। इधर गौरव, गौरव वल्लभ कह रहे हैं कि उनकी एक बानगी देखिए, एक तरफ राहुल गांधी अडानी अंबानी के खिलाफ जहर उगलते हैं तो दूसरी तरफ राजस्थान और छत्तीसगढ़ में उस वक्त की कांग्रेस सरकारें अडानी का स्वागत करती हैं। एक तरफ आप पूंजीपतियों का विरोध करते हैं तो दूसरी तरफ उन्हें चाहते हैं कि वो निवेश करें। ऐसी दिशा में पार्टी की विचारधारा से दिल से जुड़े नेताओं और कार्यकर्ताओं का जो मनोबल है वो टूट जाता है और इससे पार्टी जो है वो गर्त की तरफ जाती है। 2014 के चुनावों में हार के बाद कांग्रेस ने हार के कारणों की समीक्षा के लिए ए के एंटनी के नेतृत्व में एक कमेटी बनाई थी।
ए के एंटनी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि Congress की छवि एंटी हिंदू होती जा रही है। पहला ऐसे नहीं था, इसमें सुधार की जरूरत है और सुधार के लिए कोई काम नहीं हुआ। राम मंदिर उद्घाटन से दूरी रहना पार्टी की बड़ी भूल थी और इधर जितने भी लोगों ने Congress छोड़ी है उन सभी का कहना था कि राम मंदिर का विरोध करते रहना उनके लिए मुमकिन नहीं हो सकता। और गौरव वल्लभ और संजय निरुपम ने भी यही बात दोहराई है। पार्टी ना हिंदुओं की हुई ना मुसलमानों की, और यहाँ पर लगातार अब मुसलमानों के बीच में भी Congress को लेकर जो भरोसा है वो कम होता जा रहा है। और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने विरोध किया है और उस तरह Congress नहीं कर सकती। केरल में भी राहुल गांधी के खिलाफ सीएम विजयन ने इसे मुद्दा बना लिया है। गौरव वल्लभ ने अपने त्यागपत्र में लिखा है कि पार्टी का ग्राउंड लेवल कनेक्ट जो है वो पूरी तरह से टूट चुका है, जो नए भारत की आकांक्षा को बिल्कुल भी नहीं समझ पा रहा है, जिसके कारण ना तो पार्टी सत्ता में आ पा रही है और ना ही मजबूत विपक्ष की भूमिका ही निभा पा रही है। इससे मेरे जैसे कार्यकर्ताओं का यहाँ पर मनोबल टूटना और बड़े नेताओं और जमीनी कार्यकर्ताओं के बीच की दूरी पाटना बेहद मुश्किल हो जाता है, जो कि राजनीतिक रूप से जरूरी है। जब तक एक कार्यकर्ता अपने नेता को डायरेक्ट सुझाव नहीं दे सकता, तब तक किसी भी प्रकार का सकारात्मक बदलाव मुमकिन नहीं है। पार्टी के बड़े नेताओं का जमीनी कार्यकर्ताओं से कट जाना यूट्यूबर्स की मौज हो गई है। तमाम बड़े नेता यहाँ पर पत्रकार दिन भर इस तरह की बातें करते हैं जो हकीकत में नहीं होती है। जी हाँ, ये सो कॉल्ड जो पत्रकार हैं वो भी Congress को गर्त की तरफ ले जा रहे हैं। केवल Congress फील गुड देने वाली हेडलाइन से पार्टी नेतृत्व मगन रहता है, यानी कि राहुल गांधी। तो पूरी तरह से जो पार्टी की इस वक्त हालत है उसके लिए जिम्मेदार सिर्फ राहुल गांधी हैं। तो स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।